चलिए दोस्तों बात करते हैं SpiceJet के बारे में। देखिए SpiceJet के अंदर आपको लेवल देखने को मिल रहे हैं 84.90 के। तो एविएशन सेक्टर की बेहतरीन कंपनी ये मानी जाती है, बट इस समय इसके अंदर एक क्वेश्चन मार्क हम लोगों को दिखाई दे रहा है। जिस तरीके से हम लोगों को इससे पहले जो रैली बनती हुई नजर आई थी एक सौ पाँच रुपये से भी ऊपर के लेवल हम लोगों को देखने को मिले, बट मोमेंटम हमें इसके अंदर लगातार गिरावट का देखने को मिला है और ये stocks हम लोगों को लगभग अस्सी रुपये के आसपास जो है कारोबार करता हुआ इस समय नजर आ रहा है। अब नीचे के लेवल से रिकवरी तो हुई है, लिटिल बिट रिकवरी जो है कह सकते हैं, बट उतनी अच्छी खासी रिकवरी हमें इसके अंदर देखने को नहीं मिली है। तो अगर एक महीने की चार्ट पैटर्न की बात करेंगे तो आपको जो है लगभग 84 के आसपास ऊपर देखने को मिल रहा था, वापस से इसी तरीके का मूवमेंट देखने को मिल रहा है। Up and down up and down का सिलसिला बना हुआ है। इसी तरीके से अगर छः महीने का चार्ट पैटर्न उठाकर देखेंगे तो लगातार जो है आपको इसी तरीके का मोमेंटम हमें stocks के अंदर दिखाई दे रहा है। तो सबसे बड़ा क्वेश्चन मार्क इस समय ये उठ रहा है कि क्या 84 के आसपास ये stocks खरीदना सेफ है या नहीं। तो दोस्तों बिल्कुल सेफ है, नो डाउट आप इसे 84 के आसपास खरीद सकते हैं। इससे पहले भी जिस तरीके से stocks के अंदर हम लोगों को पहले चाल देखने को मिला करती थी तो 40 से 50 रुपए के आसपास ये stocks आपको मूव करता हुआ नजर आता था। तो प्राइसिंग कम था, मूवमेंट भी हमें कम देखने को मिलता था। अब अगर प्राइसिंग की बात करें तो प्राइसिंग जो प्राइस जो है बढ़ चुका है, तो मूवमेंट भी हम लोगों को ज़्यादा ही दिखाई दे रहा है। अब रही बात इसके stocks के ऊपर जाने की, तो देखिए जिस तरीके से हम लोगों को इसके अंदर गिरावट के लेवल देखने को मिले हैं, लगभग कह सकते हैं कि पच्चीस रुपये से ज़्यादा का मूवमेंट हमें ऊपर से जो है गिरावट का अब तक देखने को मिल चुका है। तो धीरे धीरे करके इसके अंदर हम लोगों को अच्छे खासे लेवल देखने को मिलेंगे। बाजार के दिग्गज इसके अंदर पॉजिटिव हैं और मानकर चल रहे हैं कि नियर टर्म्स में एक सौ बीस रुपये तक के जो है टारगेट हमें इस स्टॉक से देखने को मिल सकते हैं। तो आपको ये चीज़ कभी भी नहीं भूलनी चाहिए। जिस तरीके से आपने देखा कि चालीस रुपये से लेकर और पचास रुपये तक की रेंज जो इसके अंदर हम लोगों को इससे पहले देखने को मिला करती थी, तो उसके अंदर लगभग जो है तीन से चार महीने का समय जो है जिस तरीके से इसके द्वारा स्पेंड किया गया, तो मल्टी बैगर रिटर्न भी हमारे इसके अंदर बनते हैं। और अगर ये stocks हम लोगों को लगभग इसी रेंज के आसपास काफ़ी दिनों तक अगर काम करता हुआ नजर आता है, तो कहीं ना कहीं आप ये चीज़ जो है इग्नोर नहीं कर सकते कि अस्सी रुपये से लेकर अगर ये नब्बे रुपये तक की रेंज में आपको कम से कम दो तीन महीना अगर इसने जो है अपना टाइम स्पेंड कर दिया तो मल्टी बैगर रिटर्न भी हम लोगों के बन जाते हैं। बट आपको सिर्फ इतना ही ध्यान रखना है कि खरीदारी कहाँ पे करनी है और बिकवाली आपको कहाँ पे करनी है। दोस्तों जैसे कि आपने देखा होगा कि न्यूज़ चैनल पर लगातार आप लोगों को होल्डिंग होल्डिंग की सलाह क्यों देते रहते हैं, तो आपने देखा कि एनएससी के अंदर जिस जिस तरीके से हम लोगों को ट्रेडिंग पर स्टॉप लगता हुआ नजर आया था, तो काफ़ी सारे निवेशकों को काफ़ी तगड़ा नुकसान इसके अंदर हुआ है। तो आपको जो है इसलिए बार-बार बताया जाता है कि कहीं ना कहीं लॉन्ग टर्म के अंदर ये अच्छा खासा पैसा बनता है और यही पैसा बनाने का मूल मंत्र भी है। फिलहाल में अगर बात करें SpiceJet की, तो लॉन्ग टर्म के हिसाब से ये कंपनी किस तरीके की दिखाई दे रही है। देखिए आपको लेवल ज़रूर देखने को मिल रहे हैं, लगभग अस्सी रुपये के आसपास stocks इस समय ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है।
और काफ़ी सारे निवेशक इस समय परेशान हैं और सोच रहे हैं कि इसके अंदर हम लोगों को ऊपर के लेवल देखने को मिलेंगे या नहीं। तो दोस्तों एक बात तो मैं आपसे श्योर कह देता हूं कि बैंकों से आपको ज़्यादा रिटर्न मिलने वाले हैं, म्यूचुअल फंड से ज़्यादा रिटर्न आपको इसके अंदर देखने को मिलेंगे, पोस्ट ऑफिस से आपको जो है इसके अंदर ज़्यादा रिटर्न देखने को मिल, मिलने वाले हैं। एफडी वगैरह करते हैं तो भी आपको इससे ज़्यादा रिटर्न इसके अंदर मिल जाएंगे। तो आपको जो है चिंता करने की, टेंशन लेने की कोई बात ही नहीं है। आपको सिर्फ अपनी होल्डिंग बना के रखनी है और आराम के साथ में जो है बस इंतज़ार करना है, वेट करना है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। फिलहाल में अगर देखें तो लॉन्ग टर्म के हिसाब से लगभग 5110 करोड़ रुपए के आसपास मार्केट में वैल्यू दिखाई दे रही है कंपनी की। और अगर डेप्ट की बात करते हैं तो कंपनी के ऊपर कर्जा भी है, लगभग 1000 करोड़ का कर्जा है, तो 5000 करोड़ की वैल्यू है, तो अप्रोक्सीमेट कह सकते हैं कि मैनेज हो जाएगा। अब अगर देखें तो अर्निंग पर शेयर हम लोगों को नेगेटिव दिखाई दे रहा है, सेल्स ग्रोथ हम लोगों को पॉजिटिव दिखाई दे रही है। दोस्तों जैसे कि आप जानते हैं कि stocks के अंदर जिस तरीके की मूवमेंट हमें पिछले साल से, यानी कि पिछले एक साल से देखने को मिल रही है, तो अच्छे खासे रिटर्न हम लोगों के बनते हुए नजर आए हैं। बट मैं आपसे बार-बार कहता हूँ, फंडामेंटल्स को जानिए, सही तरीके से आप अपनी पोजीशन बनाने की कोशिश कीजिए। ये आपको स्टडी खुद ही करनी पड़ेगी। पता चले stocks के अंदर हम लोगों को पॉजिटिव रुझान तो देखने को मिल रहा है, चाल तो ऊपर की तरफ देखने को मिल रही है, बट अगर हम देखें फंडामेंटल्स के अंदर हम लोगों को अगर नेगेटिविटी देखने को मिल रही है तो कहीं ना कहीं हमें स्टॉक से तुरंत एग्जिट हो जाना चाहिए। आपको ये चीज़ कभी भी नहीं भूलनी चाहिए। अब अगर बात करें तो एक साल के दौरान इसके अंदर हम लोगों को अच्छे खासे मूव देखने को मिल चुके हैं। जो पॉजिटिव चीज़ें हैं इसकी मैं वो आपको बताऊंगा और जो नेगेटिव चीज़ें हमें दिखाई दे रही हैं साथ के साथ वो बताने का प्रयास करूंगा। तो सबसे पहले बात करेंगे सेल्स की। तो देखिए सेल्स के अंदर तो गजब का मोमेंटम आपको देखने को मिला है कंपनी के अंदर। पिछले पाँच साल में लगभग साढ़े अट्ठारह परसेंट से ज़्यादा की तेज़ी देखने को मिली है। पिछला तीन साल भी काफ़ी शानदार रहा है। इसी तरीके से पिछले एक साल के दौरान भी लगभग पैंतीस परसेंट से ज़्यादा की उछाल देखने को मिली है। बट प्रॉफिट लगातार गिर रहा है। देखिए प्रॉफिट के अंदर हम लोगों को लगातार गिरावट देखने को मिल रही है। पाँच साल का मोमेंटम हमें जरूर लगभग साढ़े आठ परसेंट के आसपास नेगेटिव देखने को मिला, बट तीन साल दो सौ उनतीस परसेंट की नेगेटिविटी। इसी तरीके से अगर एक साल की बात करें तो एक सौ पचानवे परसेंट की गिरावट हमें देखने को मिली है। रिटर्न ऑन इक्विटी की बात करते हैं तो ज़ीरो हो गया है। आर ओ सी की बात करते हैं तो आपको देखिए नेगेटिव रिटर्न्स आपको इसके अंदर भी देखने को मिल रहे हैं। पाँच साल में लगभग उनतीस परसेंट के आसपास तेजी देखने को मिली है। इसी तरीके से तीन साल लगभग सिक्सटी फाइव परसेंट के आसपास नेगेटिव और एक साल की बात करें तो लगभग दो सौ छप्पन परसेंट के आसपास नेगेटिव देखने को मिल रहा है। अब दोस्तों अगर बात करें शेयर होल्डिंग पैटर्न्स की तो देखिए यहाँ भी एक नेगेटिव चीज़ हम लोगों को देखने को मिल रही है। प्रमोटर्स की हिस्सेदारी तो ठीक ठाक दिखाई दे रही है लगभग उनसठ परसेंट के आसपास, बट प्रमोटर्स ने अपने लगभग 43.9% शेयर्स जो है गिरवी रखे हुए हैं। इसी तरीके से अगर पब्लिक की होल्डिंग की बात करें तो लगभग 31% के आसपास देखने को मिल रही है। डीआईएस की बात करें तो 6.32% के आसपास देखने को मिल रही है। एफआईएस की होल्डिंग की बात करते हैं तो लगभग 2.31% के आसपास देखने को मिल रही है। अब दोस्तों क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे देखते हैं कंपनी के अंदर किस तरीके का परफॉर्मेंस देखने को मिल रहा है। तो अभी हाल फिलहाल में जो नतीजे आए थे सेल्स के अंदर हम लोगों को इंप्रूवमेंट देखने को मिला है। इस बार भी लगभग एक हज़ार छः सौ छियासी करोड़ रुपए के आसपास बढ़कर पहुंच चुकी है, जो कि पिछले क्वार्टर में आपको देखने को मिल रही थी एक हज़ार करोड़ के आसपास। इससे पहले देखिए तो लगभग पाँच सौ चौदह करोड़ के आसपास। तो कह सकते हैं कि सेल्स में गजब का तेज, गजब का मोमेंटम हमें देखने को मिला है लगभग पिछले तीन क्वार्टर से।
बट अगर देखें तो प्रॉफिट किस तरीके का दिखाई दे रहा है, देखिए प्रॉफिट के अंदर भी हम लोगों को सुधार देखने को मिला है, जो कि पिछले क्वार्टर में लगभग 112 करोड़ के आसपास देखने को मिल रहा था माइनस में, वो घटकर इस समय हो चुका है लगभग माइनस छप्पन करोड़ के आसपास। अब अगर देखें तो साल दर साल में कंपनी की परफॉर्मेंस किस तरीके की दिखाई दे रही है, तो सेल्स के अंदर तो यहाँ भी हम लोगों को इंप्रूवमेंट दिखाई दे रहा है, बढ़ती जा रही है, यानी कि मार्च 2020 में लगभग बारह हज़ार तीन सौ अट्ठावन करोड़ के आसपास पहुंच चुकी है, जो कि पिछले साल लगभग नौ हज़ार एक सौ तेरह करोड़ रुपए के आसपास दिखाई दे रही थी। बट अगर मुनाफे की बात करें तो मुनाफे के अंदर हम लोगों को डिसअपॉइंटमेंट देखने को मिल रहा है, मुनाफा लगातार जो है गिरता हुआ नजर आ रहा है। 316 करोड़ रुपए के आसपास आपको माइनस में देखने को मिल रहा था 2019 के अंदर, उसके बाद में इसके अंदर और भी गिरावट हम लोगों को देखने को मिल रही है। तो ये सारी चीज़ें फोकस करने के बाद ही आप किसी भी stocks के अंदर अगर जो है आप खरीदारी करते हैं या फिर उसके अंदर पहले से ही पोजीशंस बनाए हुए हैं तो कहाँ पे आपको निकलना, ये सारी चीज़ें आपको ऑब्जर्व करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब अगर देखें तो डिविडेंड की स्थिति क्या दिखाई दे रही है, तो फिलहाल में डिविडेंड कोई डिविडेंड चार्ट जो है यहाँ पे नहीं दिखाई दे रहा है। बोनस शेयर्स की बात करते हैं तो कोई बोनस शेयर्स नहीं दिए गए हैं। राइट इशू की बात करते हैं तो कोई राइट इशू का यहाँ पे ऐलान नहीं हुआ। इसी तरीके से अगर स्प्लिट की बात करें तो ये शेयर भी अभी तक स्प्लिट नहीं हुआ है। अब सबसे बड़ा क्वेश्चन सिर्फ एक ही निकल के आ रहा है कि stocks को खरीदना है कि नहीं खरीदना है। तो 84 के आसपास इस समय stocks दिखाई दे रहा है। देखिए अभी फ़िलहाल में क्या है कि नेगेटिविटी आपको हर किसी कंपनी के अंदर देखने को मिली जाएगी, बट अगर वैल्यूएशंस के हिसाब से देखें तो कंपनी के अंदर हम लोगों को इतनी भी ख़राब ये कंपनी नहीं दिखाई दे रही है। प्रॉफिट बुकिंग ज़रूर देखने को मिली है, बट इसके अंदर हम लोगों को लॉन्ग टर्म के अंदर अच्छे खासे लेवल भी देखने को मिलेंगे, क्योंकि ये ज़्यादा पुरानी कंपनी है नहीं। N S C B S C के अंदर ये 2019 के अंदर ये स्टॉक लिस्ट हुआ था, तब से लेकर अब तक जो है परफॉर्मेंस के हिसाब से भी देखा जाए तो अच्छा खासा परफॉर्मेंस हमें देखने को मिल चुका है। तो कहीं ना कहीं एक बार फिर वापस से जो है ये ऊपर की तरफ रिकवरी करता हुआ नज़र आने वाला है। तो थोड़ा सा पेशेंस बना के रखिएगा और अच्छे खासे रिटर्न आपको लॉन्ग टर्म के अंदर देखने को जरूर मिलेंगे। जो लोग सोच रहे हैं कि खरीदारी करने की इस लेवल पे, तो दोस्तों मैं तो आपसे कई बार कह चुका हूँ और कहता भी रहता हूँ कि जितनी कम क्वांटिटी आपकी होगी तो खरीदारी आप किसी भी लेवल पर कर लीजिएगा। अब जब भी कभी आपको जो है stocks के अंदर गिरावट के लेवल देखने को मिलते हैं तो आपके लिए अपॉर्चुनिटी एक मिल जाती है और वापस से जब आप उसके अंदर एवरेज बनाते हैं तो कहीं ना कहीं आपके जो है मल्टी बैगर रिटर्न लॉन्ग टर्म के अंदर बनते हुए नजर आते हैं। दोस्तों अगर आप डीमैट अकाउंट ओपन कराने के बारे में सोच रहे हैं तो फिलहाल में ऐसी कंपनियां चूज़ कीजिए जो लॉन्ग टर्म के अंदर यानी कि डिलीवरी में आपसे कोई भी ब्रोकरेज चार्ज वगैरह ना लेती हो, क्योंकि काफ़ी सारी कंपनियां हैं जो डिलीवरी के अंदर ब्रोकरेज चार्ज लेती हैं, तो इससे क्या है कि आपका काफ़ी सारा पैसा बर्बाद हो जाता है। तो यहाँ पे क्या है कि UPSTOX मैं यूज़ करता हूँ और ये डिलीवरी के अंदर किसी भी तरीके का कोई ब्रोकरेज चार्ज नहीं लेती है और फिलहाल में इसके अंदर एक ऑफर भी चल रहा है, तो फ्री में डीमैट अकाउंट ओपन करा सकते हैं। तो किसी भी तरीके का कंपनी जो है आपसे कोई अकाउंट ओपनिंग चार्ज वगैरह नहीं ले रही है। तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर दिया हुआ है, वहाँ से जाकर आप सीधे डीमैट अकाउंट ओपन करा सकते हैं। दोस्तों अगर ये जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब करके रख लेना ताकि नई वीडियो के नोटिफिकेशन सीधे आपके मोबाइल पर मिल सके। Thank you so much for watching.